Hello students, last video में हम लोग एनसीईआरटी एक्सरसाइज सॉल्व किया था 2.1। अब हम लोग एमएल अग्रवाल एक्सरसाइज का ये जो 6 क्वेश्चन हमने लिखा है, सारे क्वेश्चन आप कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए। ओके, सारे क्वेश्चंस आप कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए और इसका डिटेल सॉल्यूशंस हम बताएंगे। बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस है। तो प्लस पहले आप एक काम करिए, ये वीडियो देखने के पहले आप ये जो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री चैप्टर का पार्ट 1 वीडियो है उसको पहले देख लीजिए, ठीक है। उसमें सारे थ्योरीज हमने बता दिया है, ये सारे सम्स करने के लिए क्या क्या थ्योरीज चाहिए। ओके, तो इस वीडियो में हम लोग सिर्फ डिटेल में सॉल्यूशन देंगे आपको। तो क्वेश्चन नंबर 1 से स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट्स, ये जो क्वेश्चन नंबर 1 हमने लिखा है sine inverse sine 5 pi by 6, तो इस टाइप का सम्स हम लोग कैसे करते हैं। देखिए लास्ट वीडियो में हम आपको बताया कि साइन इनवर्स 1 कैसे निकलते हैं, साइन इनवर्स 1/√2 कैसे निकलते हैं, 1/√2 कैसे निकलते हैं। तो देखिए ये जो क्लास 11 में all sine tan cos formula use करके इसका वैल्यू आपको पहले निकालना पड़ेगा, साइन इनवर्स 5 पाई बाई 6। चलिए देखते हैं साइन इनवर्स 5 पाई बाई 6 का वैल्यू कितना होता है। तो आप रफ में कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट यहाँ पे भी कर सकते हैं। तो हम दो मेथड में आपको बताएंगे इसका वैल्यू कैसे निकलते हैं। पहले हम रेडियन से बता देते हैं। देखिए नीचे 6 है, तो 6 को आप ऊपर में कैसे एडजस्ट करेंगे। 6 को आप 6 पाई माइनस पाई लिख सकते हैं। देखिए 5 पाई है ना ऊपर में, तो 5 पाई की जगह पे आप 6 पाई माइनस पाई लिख सकते हैं। तो उसके बाद स्प्लिट कर दीजिए, तो this by this minus this by this, that is 6 pi by 6 क्या होता है, पाई होता है, minus pi by 6 is pi by 6। देखिए ना students, pi minus pi by 6, ये एलसीएम ले लीजिए, आपका मिल जाएगा 5 पाई बाई 6 मिल जाएगा। तो 5 पाई बाई 6 की जगह पे आप ये लिख सकते हैं। तो ये है पाई, पाई तो इवन है, तो साइन आप बोलेंगे पाई कैसे इवन हो गया, ये 180 डिग्री है ना, 180 डिग्री मतलब 19 to 2। तो ये पाई देखिए second quadrant, pi minus pi by 6, ये सेकंड क्वाड्रेंट में है, तो सेकंड क्वाड्रेंट में ऑल साइन टेन कॉस, तो सेकंड क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव होता है, तो पॉजिटिव साइन पाई बाई 6 होगा। That is pi by 6 का वैल्यू क्या आता है, पाई बाई 6 का वैल्यू, मतलब आपको ये लिखने का कोई ज़रूरत नहीं है, वैल्यू लिखने का कोई ज़रूरत नहीं है। तो इसके बाद हम कैसे करेंगे इसको, तो साइन पाई बाई 6 को सिंप्लीफाई करके हमको क्या मिला, pi sine 5 pi by 6, इसको सिंप्लीफाई करके हमको मिला है sine pi by 6। Sine pi by 6 का वैल्यू कितना आता है, 1/2, क्योंकि साइन 30 डिग्री होता है 1/2। तो साइन 5 पाई बाई 6 का वैल्यू भी हाफ होता है और साइन पाई बाई 6 का वैल्यू भी हाफ होता है। तो मतलब क्या है, sine pi by 6 5 pi by 6 exactly equal to sine pi by 6। तो इसके बदले हाफ लिख सकते हैं और हाफ को फिर साइन पाई बाई 6 लिख सकते हैं। ओके, और साइन इनवर्स साइन एक्स क्या होता है, एक्स होता है, तो sine inverse sine pi by 6 क्या हो जाएगा, पाई बाई 6 हो जाएगा। तो answer of question number 1 is pi by 6। Okay, तो ये और एक मेथड आपको बता देते हैं, ये वैल्यू कैलकुलेट कैसे करते हैं।
तो इसको आप ऐसे लिख सकते हैं 5 इंटू पाई बाई 6 मतलब कितना degree, 30 degree, that is sine 150 degree. 150 degree को आप क्या लिख सकते हैं, 90 इंटू 2 माइनस 30 डिग्री लिख सकते हैं, या फिर 90 डिग्री इंटू 1 प्लस 6 डिग्री लिख सकते हैं, जैसे मन है आप करिए। तो 2 तो इवन नंबर है तो साइन साइन ही रहेगा और 30 डिग्री हमें बैठेगा, और 90 इंटू 2 मतलब क्या है 1 2, तो सेकंड क्वाड्रेंट में साइन is positive, तो that is half. Okay students, तो हाफ के बदले आप क्या लिख सकते हैं, साइन 30 डिग्री लिख सकते हैं, और 30 डिग्री मतलब रेडियन में क्या होता है पाई बाई 6 होता है। आप ऐसे भी कर सकते हैं, बट हम लोग इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का सम्स हमेशा रेडियन में यूज़ करते हैं, पाई से ही हम लोग यूज़ करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2 करते हैं स्टूडेंट्स। क्वेश्चन नंबर 2 तो वेरी सिंपल सम है। आपको ये जानते हैं, आप क्लास 11 में पढ़े थे, साइन ऑफ माइनस थीटा क्या होता है, माइनस साइन थीटा, ये तो होता है। साइन ऑफ माइनस थीटा क्या होता है, माइनस साइन थीटा। तो इसके बदले आप क्या लिख सकते हैं, तो साइन ऑफ माइनस 90 क्या हो जाएगा, माइनस साइन 90 हो जाएगा, क्योंकि साइन का माइनस बाहर आ जाता है। तो टेन इनवर्स माइनस का बदले माइनस साइन 90 डिग्री क्या होता है, 1 होता है। ओके, और एक फॉर्मूला आप इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का पार्ट 1 वीडियो में पढ़े थे, टेन इनवर्स माइनस एक्स क्या होता है, माइनस टेन इनवर्स एक्स। तो टेन इनवर्स माइनस 1 क्या हो जाएगा, माइनस टेन इनवर्स 1 हो जाएगा। अब टेन इनवर्स है ना, तो टेन इनवर्स का प्रिंसिपल वैल्यू हमेशा माइनस पाई बाई 2 और पाई बाई 2 के बीच में लाई करता है। ओके, ये आपको ब्रैकेट में लिखना है, ये तीनों फॉर्मूला आपको ब्रैकेट में लिख देना है, क्योंकि 1 मार्क्स का क्वेश्चन है तो आपको थोड़ा लिखना पड़ेगा। तो टेन इनवर्स 1 है, तो टेन इनवर्स 1 के बदले आप क्या लिख सकते हो, टेन पाई बाई 4 लिख सकते हो। तो minus tan inverse tan pi by 4, tan inverse tan pi by 4, इसके बदले आप क्या लिख सकते हैं, पाई बाई 4। तो इसका आंसर आया माइनस पाई बाई 4। देखिए माइनस पाई बाई 4 इसके बीच में लाई कर रहा है, तो मेरा आंसर सही है। ओके, तो क्वेश्चन नंबर 3 करते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 में क्या बताया, tan inverse tan 3 pi by 4। तो पहले हम tan 3 pi by 4 इसको हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं। देखिए इसको कैसे करते हैं, डिनोमिनेटर देखिए, डिनोमिनेटर में 4 है तो 4 को आप ऊपर में एडजस्ट करिए, तो 4 को यहाँ पर न्यूमरेटर में देखिए 3 है, तो 3 को आप कैसे लिख सकते हैं, 4 minus 1 that is 4 pi minus 3 pi, 4 pi minus pi लिख सकते हैं बाई 4। ओके, देखिए ना 4 पाई माइनस पाई क्या होता है, 3 पाई, तो 3 पाई बाई 4 हो जाएगा। तो आप स्प्लिट कर दीजिए, स्प्लिट करना मतलब 4 pi by 4 minus pi by 4, तो 4 पाई बाई 4 क्या होता है, पाई होता है, माइनस पाई बाई 4 ये हो जाएगा। तो ये हो जाएगा, देखिए पाई मतलब 180 डिग्री और पाई बाई 4 मतलब 45 डिग्री, तो 180 डिग्री तो इवन होता है, क्योंकि 90 into 2, 90 degree into 2 that is tan, ये पाई बाई 4 हो जाएगा। और ये सेकंड क्वाड्रेंट है ना, पाई मतलब ये पाई है, pi minus pi second quadrant, second quadrant tan is negative, so minus tan pi 4 ये आएगा। तो tan 3 pi by 4 को हम सिंप्लीफाई करके क्या मिला, माइनस tan pi by 4। ये आपको साइड में कर देना पड़ेगा, आप यहाँ पे भी कर सकते हैं। तो टेन इनवर्स क्या मिला हमको, माइनस tan pi by 4 मिला। आप जानते हैं tan inverse के बाद नेगेटिव रहता है तो नेगेटिव क्या होता है, बाहर आ जाता है, तो minus tan inverse tan pi by 4 हो जाएगा, क्योंकि tan inverse minus x क्या होता है, माइनस tan inverse x, तो ये एक्स मानिए इसको, तो आप tan inverse tan x इसको एक्स मानिए, tan inverse tan x क्या होता है, एक्स होता है, तो minus pi by 4 is the answer of question number 3। Very simple question. देखिए स्टूडेंट्स, ये सम्स करने के लिए मेरे पास दो मेथड है, बट पहले आपको इजी मेथड बता देंगे, उसके बाद और भी इजी मेथड बता रहे हैं आपको। देखिए tan inverse के बाद √3 है, तो tan कितना डिग्री के degree value is √3, tan 60 degree, तो 60 डिग्री मतलब पाई बाई 3। ओके, तो आप जानते हैं tan inverse tan x क्या होता है, tan inverse tan x x होता है, तो पाई बाई 3 हो जाएगा। तो कॉट पाई बाई 3 मतलब कॉट 60, तो कॉट 60 डिग्री का वैल्यू क्या होता है स्टूडेंट्स, tan 60 होता है √3, तो कॉट 60 हो जाएगा 1/√3। ये एक मेथड हो गया। देखिए और भी एक सिंपल मेथड आपको बता दें, आंसर सही है, सेम ही आएगा। एक फॉर्मूला मेरे पास है, ये tan inverse x को आप लिख सकते हो कॉट इनवर्स 1/x, लिख लीजिए ये फॉर्मूला। tan inverse x को आप लिख सकते हो कॉट इनवर्स 1/x। तो इसका प्रूफ हम नेक्स्ट वीडियो में हम बताएंगे धीरे धीरे। तो पहले ये फार्मूला यूज़ करते हैं। देखिए तो कॉट, यहाँ पे tan inverse x क्या है, √3 को x मानिए, तो इसके जगह पे आप क्या लिख सकते हो, कॉट इनवर्स 1/√3 लिख सकते हो। तो आप जानते हैं cot of cot inverse x क्या होता है, x होता है, तो cot of cot inverse 1/√3 क्या हो जाएगा, 1/√3। तो दो मेथड हमको आप बताइए कौन सा मेथड इजी लगा, तो हमको कमेंट करके ज़रूर बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5 करते हैं। ये क्वेश्चन नंबर 4 था, क्वेश्चन नंबर 4 ये था, क्वेश्चन नंबर 5 करते हैं नेक्स्ट। तो ये भी वेरी सिंपल सम है। इसके लिए आपको क्या फार्मूला चाहिए, साइन इनवर्स माइनस एक्स क्या होता है, माइनस साइन इनवर्स एक्स होता है। ओके, और आपको जानना चाहिए sine of 60 degree, sine 60 degree का वैल्यू होता है √3/2। ये दो फार्मूला ही काफ़ी है। देखिए साइन पाई बाई 6 के बदले पाई बाई 6 लिख सकते हैं आप। ये जो साइन इनवर्स के बाद माइनस है, ये माइनस बाहर आएगा तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। ये माइनस यहाँ पे आएगा तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। और साइन इनवर्स आप √3/2 के जगह पे आप क्या लिख सकते हो, √3/2 के जगह पे साइन से वैल्यू बताइए, pi by 3, sine pi by 3 का वैल्यू होता है √3/2। तो हम यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज कर दिया, साइन, उसके बाद पाई बाई 6 के बदले पाई बाई 6 लिखिए, प्लस के बदले प्लस, तो साइन इनवर्स साइन एक्स, इसको देखिए साइन इनवर्स साइन एक्स क्या होता है, एक्स होता है, तो पाई बाई 3 हो जाएगा। तो इसका एलसीएम ले लेते हैं, तो एलसीएम क्या होता है 6, तो pi plus 2 pi, that is, इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो 3 पाई बाई 6, तो 3 2 जा 6, तो साइन 90, साइन पाई बाई 2 मतलब साइन 90, साइन 90 1 होता है। तो क्वेश्चन नंबर 5 का आंसर है 1। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6, ये क्वेश्चन हम आपको हिंट दे दिया, आप खुद सॉल्व करिए और मेरे से आंसर मैच कर लीजिए। तो देखिए स्टूडेंट्स, कॉस के बदले कॉस लिखिए, यहाँ पे फर्स्ट ब्रैकेट को हम सेकंड ब्रैकेट लिख सकते हैं। तो कॉस इनवर्स माइनस है तो कॉस इनवर्स माइनस एक्स क्या होता है, pi minus cos inverse x. तो यहाँ पे माइनस अगर बाहर आएगा तो क्या हो जाएगा, pi minus cos inverse x, x क्या है √3/2, ये लिख सकते हैं, plus pi by 6। Next line cos second bracket pi minus cos inverse √3/2 क्या होता है, कॉस कितना डिग्री √3/2 होता है, कॉस पाई बाई 6। तो ये √3 के जगह पे आप क्या लिख सकते हो, कॉस पाई बाई 6, प्लस के बदले प्लस, पाई बाई 6 के बदले पाई बाई 6। तो नेक्स्ट कॉस पाई माइनस, देखिए ये फॉलो करिए, इसको फॉलो करिए, कॉस इनवर्स कॉस एक्स क्या होता है, एक्स होता है, तो माइनस पाई बाई 6 हो जाएगा, प्लस पाई बाई 6। तो उसके बाद देखिए pi by 6 minus pi by 6 cancel, तो क्या बचा, कॉस पाई बचा। तो आप एक फॉर्मूला आप जानते हैं, ये आपका बुक में नहीं है, आप देख लीजिए, कॉस एन पाई इसका वैल्यू होता है -1 to the power n, cos n pi क्या होता है -1 टू the power n, हमेशा याद रखिए। तो एन अगर 1 ले तो कॉस 1 पाई क्या हो जाएगा, -1 to the power 1, cos 1 pi हो जाएगा -1 to the power 1, that is -1। Cos 2 pi, n अगर 2 ले, एन अगर 2 ले कॉस 2 पाई क्या हो जाएगा -1 whole square, that is 1 हो जाएगा। एन 3 लेंगे कॉस 3 पाई हो जाएगा -1, एन 4 लेंगे कॉस 4 पाई हो जाएगा +1, ऐसे चलेगा। तो कॉस पाई एन अगर 1 लेंगे तो कॉस पाई का वैल्यू होता है -1। आप all sine tan cos rule use करके भी ये क्वेश्चन आप कर सकते हो। 180 डिग्री को आप लिख सकते हो 90 degree into 2 plus 0 degree, ऐसे भी आप कर सकते हो। I hope आपको समझ में आया। तो नेक्स्ट बहुत अच्छा सम्स है, देखिए sine of 1/2 cos inverse 4/5, इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसके लिए आपको एक ट्रिक बता देते हैं। देखिए हम जानते हैं कि sine of sine inverse x क्या होता है, एक्स होता है। तो अगर इसको हम साइन इनवर्स एक्स में बदल दे तो मेरा काम हो जाएगा। Evaluate sine of half cos inverse 4/5, इसका वैल्यू आपको निकालना पड़ेगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप देख लीजिए कैसे करते हैं। देखिए ये सम्स करने के लिए एक ट्रिक आपको बता देते हैं। आप जानते हैं sine of sine inverse x क्या होता है, एक्स होता है। ओके स्टूडेंट्स, तो हम इसको अगर किसी भी तरह साइन इनवर्स में बदल दे तो मेरा काम खत्म हो जाएगा। तो इसीलिए इसको साइन इनवर्स में बदलने के लिए ये जो हाफ कॉस इनवर्स 4/5 ये ब्रैकेट है, ठीक है, ब्रैकेट के अंदर है, तो इसको हमने थीटा माने हैं। तो 2 को उधर लेके जाएंगे तो 2 थीटा हो जाएगा, तो कॉस इनवर्स 4/5 क्या हो जाएगा, 2 थीटा हो जाएगा। और कॉस इनवर्स जब उधर लेके जाएंगे तो कॉस हो जाएगा, मतलब इनवर्स को साइड चेंज करेंगे तो इनवर्स नहीं रहता है, मतलब कॉस इनवर्स उधर जाएगा तो कॉस थीटा हो जाएगा, मतलब कॉस ऑफ 2 थीटा।
आप जानते हैं हम यहाँ पे हम साइन लाना चाहते हैं तो cos 2 theta का एक साइन से फॉर्मूला है, वो है 1 माइनस 2 साइन का थीटा, यहाँ पे पुट कर सकते हैं। तो उसके बाद वाला लाइन हम यहाँ पे करते हैं और 4/5 इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, 1 माइनस 2 साइन का थीटा। तो इसके बाद हमको क्या करना है, यहाँ से साइन थीटा का वैल्यू निकालना है किसी भी तरह। तो चलिए करते हैं इसके बाद वाला लाइन यहाँ पे। तो ये जो -2 साइन का थीटा इसको लेफ्ट साइड में लेकर आएंगे तो +2 साइन का थीटा हो जाएगा, इक्वल टू क्या हो जाएगा 1 माइनस, ये 4/5 को राइट साइड में लेके जाएंगे तो 1 माइनस 4/5 हो जाएगा, और यहाँ पे और लिखना पड़ेगा और 2 साइन का थीटा 1 माइनस 4/5, इसको आप लिख सकते हो 1/5 लिख सकते हो, क्योंकि एलसीएम ले लीजिए तो 1/5 आएगा। तो 2 साइन का थीटा क्या आया 1/5, तो और साइन का थीटा क्या हो जाएगा 1/10 हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट तो क्या हो जाएगा sine theta equal to 1/√10 हो जाएगा। तो थीटा क्या हो जाएगा साइन इनवर्स 1/√10। आप बोलेंगे साइन का थीटा इक्वल टू 1/10 होता है तो साइन थीटा क्या होता है प्लस माइनस 1/√10 होता है, प्लस माइनस होता है। तो यहाँ पे प्लस वैल्यू आपने क्यों लिया, माइनस कहाँ गया? देखिए इसका रीजन हम थोड़ी देर बाद बता देते हैं, बट पहले आप सम्स करने के लिए आप नोट डाउन कर लीजिए। तो साइन को उधर भेजेंगे तो साइन इनवर्स हो जाएगा, तो हम माने थे इसको थीटा माने थे पहले। देखिए तो हाफ कॉस इनवर्स 4/5 को हमने थीटा माने थे, बट मेरा सिंप्लीफाई करते करते क्या आया, थीटा क्या आया साइन इनवर्स 1/√10। ओके, मतलब देखिएगा अच्छा से, तो हमने थीटा माने थे इसको हाफ कॉस इनवर्स 4/5, इसको थीटा माने थे, तो आया क्या साइन इनवर्स 1/√10। थीटा क्या आया साइन इनवर्स 1/√10, यही आया ना। मतलब इसका वैल्यू कैलकुलेटर देखिए और इसका वैल्यू भी कैलकुलेटर में देखिए, ये दोनों का वैल्यू सेम होता है, तो इसके बदले आप ये लिख सकते हो। तो ये है आपको जो स्टेप लिखे थे ये आपको करना पड़ेगा। ओके, तो यहाँ पे तो इसके जगह पे आप क्या लिख सकते हो साइन इनवर्स 1/√10, क्योंकि इसको ये थीटा होता है तो ये भी थीटा होगा, तो ये तो साइन इनवर्स साइन एक्स क्या होता है 1/√10। तो this is the answer of this question. तो इसके बाद हम लॉजिक बता देते हैं क्यों हमने पॉजिटिव वैल्यू लिया है, नेगेटिव वैल्यू क्यों नहीं लिया है। देखिए आपको हमने बताया था कि cos inverse x का वैल्यू हमेशा 0 से पाई के बीच में रहता है। अगर हमने 2 से डिवाइड कर दिया, देखिए स्टूडेंट्स हम बोथ साइड अगर 2 से डिवाइड करें, मतलब ये इनइक्वालिटी को हमने क्या कर रहे हैं 2 से डिवाइड कर रहे हैं। ओके, तो आप ये एग्जाम में लिख दीजिएगा तो ये अच्छा लगेगा, नहीं लिखेंगे तो तब भी चलेगा, क्योंकि 1 मार्क्स का क्वेश्चन या 2 मार्क्स का क्वेश्चन इतना बड़ा करने का कोई ज़रूरत नहीं है। 1/2 आपको समझाने के लिए आपको बता रहे हैं। देखिए x तो इससे क्या पता चला कि हाफ कॉस इनवर्स एक्स किसके बीच में लाई करेगा, 0 डिग्री और 90 डिग्री के बीच में लाई करेगा, मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट। 0 टू 90 डिग्री क्या होता है, फर्स्ट क्वाड्रेंट होता है ना, ये तो फर्स्ट क्वाड्रेंट है ना। तो हाफ कॉस इनवर्स एक्स का वैल्यू एक्स कुछ भी हो जाए, एक्स कुछ भी लीजिए, कोई भी रियल नंबर लीजिए, तो हमेशा इसका वैल्यू 0 टू पाई बाई 2 और रेंज में, ओके। मतलब जो डोमेन है, ये कॉस इनवर्स का जो डोमेन है उसमें आप कोई भी रियल नंबर लीजिए, हमेशा 0 टू पाई बाई 2 के बीच में ही लाई करेगा, ओके। प्रिंसिपल वैल्यू, तो यहाँ पे हम लोग प्रिंसिपल वैल्यू का ही बात करते हैं मेनली। तो यहाँ पे x के जगह 4/5 रखेंगे तो हाफ कॉस इनवर्स 4/5 इसका वैल्यू भी 0 टू पाई बाई 2 के बीच में लाई करेगा। तो 0 टू पाई बाई 2 मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट, समझिएगा 0 टू पाई बाई 2 के बीच में क्या होता है, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट। तो 0 टू 90 डिग्री के बीच में साइन ऑफ ये जो एंगल, साइन का कोई भी एंगल लीजिए 0 टू 90 के बीच में हमेशा वो पॉजिटिव वैल्यू देता है, तो इसीलिए यहाँ पे पॉजिटिव प्लस 1/√10 आया है, ओके। नेगेटिव 1/√10 नहीं लिया क्योंकि 0 टू 90 डिग्री, तो आप देखिए ना, आप 0 to 90 degree both side sine ले लीजिए, तो sine 0 less equal to sine of 1/2 cos inverse 4/5 less than और इक्वल टू साइन 90 हो जाएगा। तो साइन 0 क्या होता है, 0 लेस देन और इक्वल टू ये गिवन सम, ये गिवन आपका sums less than और इक्वल टू साइन 91 1, तो 0, तो ये जो सम है इसका वैल्यू 0 टू 1 के बीच में लाई करेगा। तो 1/√10 तो 0 टू 0 और 1 के बीच में तो है ही। देखिए यहाँ पे नेगेटिव वैल्यू तो 0 टू 0 और एंड 1 के बीच में नहीं होता है ना, 0 और 1 के बीच में कैसे नेगेटिव वैल्यू आएगा, इसलिए हम लोग पॉजिटिव वैल्यू लिया है। ओके स्टूडेंट्स, आप ये लाइन कर भी सकते हैं एग्जाम में, नहीं भी कर सकते, 2 मार्क्स होगा तो कर देंगे तो अच्छा है। Thank you very much. Last sums की तरह और एक सम्स देखिए, tan of cos inverse 8/17, ये आप खुद कॉपी में सॉल्व करिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए इसका आंसर कितना है। और हम दो हिंट दे दिया है, देखिए आपको cos inverse 8/17 को थीटा मानना है और sec square theta minus tan square theta equal to 1, ये जो आइडेंटिटी है इसको यूज़ करके आपको करना है। हमको कमेंट करके ज़रूर बताइए इसका आंसर।